नमस्कार प्यारे बच्चों, welcome back to my YouTube channel. काफ़ी लंबे समय बाद मैं आप सबकी रिक्वेस्ट पर हाजिर हूँ आपके लिए आपका चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद लेकर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ओके। और बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे कमेंट करके बोला था कि मैं इस चैप्टर के ऊपर एक वीडियो बनाऊँ, तो मैं यहाँ हाजिर हूँ आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपना चैप्टर। जैसे ही हम अपना चैप्टर खोलते हैं, सबसे पहले हमें देखने को मिलता है ये फ़ोटो। फ़ोटो तो नहीं कहेंगे इसको, ये है पेंटिंग जो फ्रेडरिक सोरियो ने बनाई थी। कब बनाई थी? 1848 में। एक्चुअली फ्रेडरिक सोरियो ने ऐसी ऐसी फोर पेंटिंग्स की एक सीरीज़ बनाई थी और उन्हीं पेंटिंग की सीरीज़ में ये एक पेंटिंग है जिसके ऊपर उन्होंने जनतांत्रिक और सामाजिक गणतंत्र से मिलकर बना एक ऐसा समाज, उसका एक सपना देखा था। और इस में सबसे पहले आपको यूरोप और अमेरिका के लोग दिखाई देंगे जो सभी उम्र और सामाजिक वर्गों के स्त्री और पुरुष एक लंबी कतार में स्वतंत्रता की प्रतिमा की वंदना करते हुए जा रहे हैं। एक्चुअली आपको याद होगा कि जब फ्रांसीसी क्रांति हम नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे थे तो आपने वहाँ पर देखा होगा कि स्वतंत्रता को उस समय के जो कलाकार हैं वो महिला के रूप में दिखाते हैं। और हमारे यहाँ पर भी जब स्वतंत्रता संग्राम हुआ था तो हमने भारत को एक माता के रूप में दिखाया था, भारत माता बेड़ियों से जकड़ी हुई। या आपने बहुत सारी ऐसी पेंटिंग्स देखी होंगी। तो उस समय पर भी जो स्वतंत्रता की प्रतिमा थी उसको एक महिला के रूप में ही देखा गया है। और ये सब उसी महिला को के को नतमस्तक करते हुए, उसको श्रद्धांजलि देते हुए उसके सामने से गुजर रहे हैं। और इस महिला के हाथ में एक तरफ है ज्ञान की मसाल, एक हाथ में जिसे ये ज्ञानों, ज्ञान के उदय होने की बात कर रही हैं, और दूसरे हाथ में है ये एक मानव के अधिकारों का चार्टर। और इन फ्लैग्स से आप डिसाइड कर रहे होंगे, देख पा रहे होंगे कि इस जुलूस के कौन-कौन लीड कर रहा है और ये कैसे मिला, जिसके अंदर जब जब लोकतंत्र की स्थापना होती चली गई तो उसके अकॉर्डिंग ही ये लाइन में क्रम से चल रहे हैं। ये ज़मीन पर बिखरे हुए अवशेष आप देख रहे होंगे, ये उस निरंकुश संस्थानों के ध्वस्त होने के निशानी है। निरंकुश होता है ऐसी शक्तियाँ जिनके ऊपर कोई कोई अंकुश ही नहीं था, तो अब वो बिल्कुल बिखर चुके हैं, टूट चुके हैं और अब उस जगह पर एक नया समाज, एक नई महल की रचना होगी जो कि लोकतंत्र पर आधारित होगा। और सबसे पहले प्रतिमा के बिल्कुल पास जो है वो फ्रांस है, उसको झंडे से पहचान सकते हैं। उसके पीछे जर्मनी जो काला, लाल और सुनहरे रंग का झंडा लेकर जा रहा है। उसके बाद ऐसे बहुत से देश हैं Austria, Sicily, Lombardy, Poland, England, Ireland, Hungary और ये बला बला बला, ठीक है। ऊपर से आप देख पा रहे होंगे कि ये स्वर्ग का चित्र दिखाया गया है, जिसके अंदर जो ईसा मसीह हैं, यानी कि जो जो जीसस क्राइस्ट हैं वो और बहुत सारे संत, फरिश्ते इस दृश्य को देख रहे हैं और अपनी ब्लेसिंग से इनको देख रहे हैं। फ्रेडरिक सोरियो इस पेंटिंग से क्या कहना चाहता है? एक्चुअली उनकी इस पेंटिंग को भाईचारे का प्रतीक माना जाता है। वो चाहता था कि बहुत से सारे राष्ट्रों के बीच में भाईचारा होना चाहिए। उन्होंने एक यूटोपिया राज्य की कल्पना की थी। यूटोपिया जानते हैं आप क्या है? यूटोपिया का मतलब होता है एक ऐसा काल्पनिक समाज जिसकी हम कल्पना तो कर लेते हैं, लेकिन वाकई में वास्तविक रूप देना उसको असंभव है। मुश्किल नहीं कह सकते, बिल्कुल असंभव है। एक ऐसा समाज की कल्पना करना तो ये एक तरह से व्यंग्य भी आप कह सकते हो। फ्रेडरिक सोरियो ने व्यंग्य किया था। उसके साथ ये इसी की एक्सप्लेनेशन है, आप चाहें तो वीडियो को पोज करके इन सबको अपने पास नोट डाउन कर सकते हैं। एक्चुअली ये जो राष्ट्रवाद हम बार बार बोल रहे हैं, राष्ट्र राष्ट्र, ये सब कहाँ से आया था, इसको जानना होगा तो जो फ्रेंच फ्रांस के अंदर जो क्रांति हुई थी 1789 में, उसी से यूरोप में राष्ट्रवाद को पहली बार अभिव्यक्ति मिली थी, जिसमें राजा के शासन को ख़त्म किया गया था और लोकतंत्र की स्थापना की गई थी। अभी राष्ट्रवाद क्या है? राष्ट्रवाद वाकई में अपने देश, राष्ट्रीयता या संस्कृति के लिए अपनापन और गर्व की भावना को कहते हैं। अब जिस समय की हम बात कर रहे हैं, जो फ्रांस में क्रांति हो रही थी, तो वहाँ से आइडियोलॉजी तो मिल गई। इसके साथ साथ क्रांति जब हुई तो लोगों ने घोषणा कर दी कि अब जो लोगों का राष्ट्र गठित होगा और लोग ही अपनी नियति तय करेंगे। और स्टार्टिंग में जो फ्रांसीसी क्रांतिकारी थे उन्होंने ऐसे बहुत से कदम उठाए थे जिससे जो फ्रांसीसी लोग हैं उनके बीच में एक अपनापन, एक सामूहिक पहचान की भावना पैदा हो सके। इसके लिए उन्होंने पितृभूमि और नागरिक जैसे विचार जो थे उनके उन एक संयुक्त समुदाय के विचार पर बल दिया। नया फ्रांसीसी झंडे का चुनाव किया गया। इस््टेट जनरल का नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया। नई नई स्तुतियाँ रचनी जा, रची जाने लगी, शहीदों का गुणगान किया जाने लगा, नई नई शपथ ली जाने लगी। प्रशासनिक व्यवस्था के लिए भी एक केंद्रीकृत प्रशासनिक व्यवस्था को अपनाया गया। एक राज्य से दूसरे राज्य में सामान ले जाने के लिए जो जो बीच में आंतरिक आयात कर, आयात निर्यात शुल्क लगता था, इसको समाप्त कर दिया गया। हर राज्य में अलग अलग जो नापतोल की व्यवस्था थी उसको ख़त्म करके सब में एक समान व्यवस्था को लागू किया गया और फ्रांस को की जो भाषा थी फ्रेंच, उसको राष्ट्रभाषा का दर्जा दे दिया गया। अब ये सब जब चल रहा था तो अभी हमने एक नया शब्द सुना है इसके अंदर, स्टेट जनरल। वो क्या होती थी? स्टेट जनरल फ्रांस की एक व्यवस्थित व्यवस्थापिका थी। स्टेट जनरल में तीन वर्ग थे, प्रत्येक वर्ग को एक मत देने का अधिकार था, यानी प्रथम स्टेट, द्वितीय स्टेट और तृतीय स्टेट। प्रथम स्टेट के अंदर कुलीन वर्ग थे, द्वितीय स्टेट के अंदर पादरी वर्ग थे और बाकी जो जन समुदाय बच गया वो सभी साधारण वर्ग का हिस्सा था। तो इसको भी एक वोट देने का अधिकार था, चाहे सदस्य इसके कितने भी हों, इसको भी और तृतीय स्टेट को भी। प्रथम स्टेट और द्वितीय स्टेट हमेशा से मिलकर बहुमत बना लेते थे, जिससे ये तृतीय स्टेट का शोषण करते थे। और इस स्टेट जनरल की जो लास्ट बैठक थी वो 5 मई 1789 को बुलाई गई थी, लुई सिक्सटीन्थ के द्वारा। क्यों बुलाई गई थी? क्योंकि वो कर बढ़ाना चाहता था। क्लियर? नेक्स्ट है नेशनल असेंबली। अभी हमने पढ़ा ना कि नेशनल असेंबली घोषित कर दिया। अब ये नेशनल असेंबली क्या थी? नेशनल असेंबली फ्रांस के लिए एक नया संविधान तैयार करने के लिए गठित की गई थी और इसने एक नया संविधान भी बनाया, इसलिए इसको संविधान सभा के नाम से भी जाना जाता है। और इसने ये संविधान बनाने का जो काम था 1791 में पूरा कर लिया और राजा के हस्ताक्षर के बाद देश का पहला कानून बन गया। तो यह फ्रांस का पहला लिखित संविधान था। ये आप देख रहे होंगे, ये राष्ट्रगान है फ्रांस का, ला मार्सिले। ये जब फ्रांस का नया तिरंगा बनाया गया, ये स्टेट जनरल की बैठिंग बैठक की फ़ोटो है और ये है वर्साय के महल की, जहाँ पर लास्ट में जब तृतीय स्टेट की स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई गई थी तो उस समय इसको बुलाया गया था। अब जो क्रांतिकारी थे वो चाहते थे कि फ्रांस एक ऐसा राष्ट्र बने जिसमें यूरोप में जो निरंकुश शासक हैं उनसे मुक्ति दिलाई जा सके। या आप कह सकते हो कि जो फ्रांस है वो यूरोप के अन्य लोगों को राष्ट्रों में गठित होने में मदद करेगा। जब फ्रांस की घटनाओं की खबर यूरोप के अलग अलग शहरों में पहुँची तो वहाँ के जो छात्र थे, जो शिक्षित मध्य वर्ग था, उन्होंने अलग अलग जैकोबिन क्लबों की स्थापना करी। ये सब आप फ्रांस की रेवोल्यूशन में पढ़ चुके हैं। तभी वहाँ पर नेपोलियन का नियंत्रण हो जाता है। नेपोलियन आता है 1799 से 1815 तक इसने रूल किया था और 1804 में ये एक नेपोलियन संहिता लेकर आता है और नेपोलियन का सपना था पूरे यूरोप को अपने कब्जे में कर लेना। जब नेपोलियन आया तो उसने अपने उस क्षेत्र पर जिस पर नियंत्रण स्थापित किया था वहाँ अनेक सुधार किए, जिससे फ्रांस के लोगों को लगा कि ये बहुत ही नेबल नोबल पर्सन है, ये वाकई में हमारी मदद करने आया है। लेकिन नेपोलियन का मेन मकसद था वहाँ के राजतंत्र को ख़त्म करके, सॉरी वहाँ के लोकतंत्र को ख़त्म करके वापस से ही राजतंत्र स्थापित करना। लेकिन जब स्टार्टिंग में आया तो इसने क्या क्या अच्छे काम किए पहले वो देख लेते हैं। इन्होंने जन्म के आधार पर जितने भी विशेष अधिकार थे उन सबको ख़त्म कर दिया। अब जन्म आधारित विशेष अधिकार क्या थे? अभी हमने बात की कि उस समय फ्रांस में तीन स्टेट थे, प्रथम, द्वितीय और तृतीय। प्रथम स्टेट और द्वितीय स्टेट कोई टैक्स पे नहीं करते थे, जबकि हर तरीके का पे टैक्स सरकार तृतीय स्टेट को ही देना पड़ता था। एक टैक्स तृतीय स्टेट प्रथम स्टेट यानी चर्चों को देती थी और एक टैक्स तृतीय स्टेट राजा को देती थी। तो यदि आप प्रथम या द्वितीय स्टेट में पैदा हुए तो आपको कोई टैक्स नहीं देना है, और यदि आपका जो जन्म है वो तृतीय स्टेट में हुआ तो आपको दो तरह के टैक्स पे करने पड़ेंगे। इनके पास था ये जन्म आधारित विशेष अधिकार। तो नेपोलियन ने आते ही कहा कि सभी व्यक्ति समान हैं और इसलिए ये जो विशेष अधिकार है ये खत्म हो जाना चाहिए। उन्होंने संपत्ति के अधिकार की वकालत की, सामंती व्यवस्था को भी खत्म कर दिया। सामंतों ने जिन किसानों को दास बनाकर रखा था उन किसानों को भी दासत्व से मुक्त कर दिया। मानक, भार और माप की एक नई दशमलव प्रणाली भी अपनाई। अब ये सब तो वो काम थे जो नेपोलियन ने आते ही किए और लोगों को अपने पक्ष में कर लिया। लेकिन लोग इसके अगेंस्ट क्यों हो गए? क्योंकि इसके तीन प्रमुख कारण थे। और वो क्या थे? जो नेपोलियन है वो पूरे यूरोप को जीतने का सपना लेकर आया था। उसके लिए उसे भारी भरकम सेना की आवश्यकता होगी और सेना को लड़ने के लिए अलग अलग आधुनिक हथियारों की आवश्यकता थी, जो हथियार सिर्फ पैसे से आ सकते थे। और पैसा कहाँ से आएगा? करों से। कर कौन देगा? आप लोग। ठीक है, अभी आपको पूरी बात समझ आई।
नेपोलियन ने आते ही करों में वृद्धि कर दी, जिससे लोग गुस्सा हो गए। दूसरा, उसने सेंसरशिप थोप दी। अब ये सेंसरशिप क्या है? सेंसरशिप का मतलब होता है आपकी भाषण और अभिव्यक्ति की आज़ादी को छीन लेना, यानी आप अपने विचार व्यक्त नहीं कर सकते हैं, स्पेशली नेपोलियन के अगेंस्ट। आप नेपोलियन के अगेंस्ट किसी भी मैगजीन, अखबार, न्यूज़पेपर, पैम्पलेट्स किसी में कुछ भी नहीं छाप सकते। पूरे तरीके से रोक लगा दी। और तीसरा जो सबसे बड़ा काम इसने किया, जिससे लोग इसके अगेंस्ट हो गए, वो था ज़बरदस्ती लोगों को पकड़ पकड़ के फ्रेंच सेना में ज़बरदस्ती भर्ती करना। अब जब ये सब चल रहा था तो लोग बड़े गुस्से हुए और अलग अलग प्रतिक्रियाएँ आई। फ्रांसीसी शासन के प्रति मिली जुली जो प्रतिक्रियाएँ थी, उसमें शुरुआत में अनेक स्थानों जैसे हॉलैंड, स्विट्ज़रलैंड, ब्रसेल्स, मेज, मिलान, वारसा, ये सब सेनाओं को स्वतंत्रता का तोहफा देने वालों की तरह स्वागत किया गया। लेकिन जब इसके नेपोलियन ने ये सब लागू किया तो लोग बड़े परेशान हो गए इससे। और उसी समय पर यूरोप में वो समय था लगभग आप कह सकते हो राष्ट्र राज्य बनने का। अब ये राष्ट्र राज्य क्या होता है? एक्चुअली में जो राष्ट्र राज्य होता है वो होता है कि जब एक समुदाय, लोगों का एक समुदाय जो है वो एक जैसी भाषा, एक जैसा इतिहास, परंपरा और सरकार, इन सबको शेयर करता हो, यानी कि सेम भाषा, सेम समुदाय, सेम इतिहास वो के भागीदार हो। लेकिन अठारहवीं सदी तक के मध्य तक आप कह सकते हो यूरोप में राष्ट्रवाद का कोई नाम, राष्ट्र राज्य का कोई नामो निशान नहीं था। जिन्हें हम आज जर्मनी, इटली, स्विट्ज़रलैंड के रूप में जानते हैं, वे उस समय राजशाही, डचियों और कैंटनों में बटे हुए थे। अब इन सब के जो राजा थे उन सब के अलग अलग अपने अलग अलग शासन क्षेत्र थे। लोगों के अंदर एक सामूहिक पहचान या किसी समान संस्कृति का भागीदार होने की कोई भावना ही नहीं थी। वे भाषाएँ भी अलग अलग बोलते थे और अलग अलग समुदाय से संबंध रखते थे। गलीशिया में जो कुलीन वर्ग पॉलिश भाषा बोलता था, इन प्रभावशाली समूहों के अलावा जो हैब्सबर्ग साम्राज्य था उसकी सीमाओं के भीतर भी भारी संख्या में खेती करने वाले जो लोग थे वो दयनीय अवस्था में रह रहे थे।
तो एक ऐसा फ़र्क जो राजनीतिक एकता को आसानी से बढ़ावा देने वाला नहीं था, वो था एक राष्ट्र राज्य न होना। और इस तरह के जो समूह होते थे, उनको आपस में केवल एक ही बात मानती थी कि वो अपने अपने राजा के प्रति ईमानदार हों, उसके प्रति निष्ठा रखें। तो आप समझ गए कि अठारहवीं सदी के मध्य तक वहाँ कोई राष्ट्र राज्य नहीं था। अब उसी समय पर जब ये सब हो रहा था तो एक नए वर्ग की शुरुआत हो रही थी। जो यूरोपियन समाज था वो तीन भागों में बट चुका था, कुलीन वर्ग, किसान और मध्य वर्ग। कुलीन वर्ग वो होता था जो जायदाद और बड़ी बड़ी हवेलियों के मालिक होते थे, अक्सर फ्रेंच भाषा बोलते थे और इनके जो परिवार है वो आपस में वैवाहिक संबंधों से बंधे होते थे, यानी कि एक दूसरे के साथ विवाह करके ये अपने उस परिवार को बाँध कर रखते थे। यदि जनसंख्या के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये बहुत ही छोटा सा वर्ग था। किसान संख्या में बहुत ही ज़्यादा थे, भूदास वाली खेती करते थे, किराएदार और छोटे छोटे किसान थे। ये जो कुलीन वर्ग है इसकी ज़मीनों पर ही ये लोग कृषि करते थे। लेकिन अब एक नया वर्ग उभर गया था जो था मध्य वर्ग, जिसके अंदर व्यापारी और उद्योग उद्योगपति आ रहे थे और राष्ट्रीय एकता का विचार भी ये अपने साथ लेकर आए थे। पश्चिमी और मध्य यूरोप के हिस्सों में जब औद्योगिक उत्पादन हुआ, औद्योगिक क्रांति हुई, तो उसी की वजह से ये नए वर्ग का उदय हुआ। अब आप कह सकते हो कि औद्योगिक उत्पादन मध्य जो यूरोप है उसमें अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में, यानी कि जैसे जैसे अठारहवीं सदी ख़त्म होने वाली थी और उन्नीसवीं सदी प्रारंभ होने वाली थी, उसी समय ये औद्योगिकीकरण हुआ था। औद्योगिकीकरण का मतलब होता है अधिक से अधिक संख्या में उद्योग लगाना। मध्य वर्ग जो उद्योगपति, व्यापारी और सेवा क्षेत्र के लोगों से बनता था और ये अंतिम दशकों तक बहुत ही छोटा था। कुलीन कुलीन वर्ग के पास जो विशेष अधिकार थे उनकी समाप्ति के बाद समाप्ति के बाद ही शिक्षित और उदारवादी मध्य वर्ग के बीच ही एक राष्ट्रीय एकता का विचार लोकप्रिय हुआ था। अब ये उदारवाद क्या है? मध्य शिक्षित वर्ग उदारवाद से पहले हम एक बार देख लेते हैं कि इनके विचार क्या थे। दरअसल ये चाहते थे कि कुलीन जो विशेष अधिकार रखते हैं उनको समाप्त किया जाए, राष्ट्रीय एकता स्थापित होनी चाहिए और उदारवादी राष्ट्रवाद होना चाहिए। अब ये उदारवाद क्या है? ये इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं लिबरलिज्म।
लिबरलिज्म, ठीक है। ये जो लिबरलिज्म है ये लिबर यानी कि लतीनी भाषा का एक शब्द है लिबर, जिससे निकला है, जिसका मतलब होता है आज़ाद। नए मध्य वर्गों के उदारवाद का मतलब था व्यक्ति के लिए आज़ादी और कानून के समक्ष सबकी बराबरी। राजनीतिक रूप से उदारवाद जो है वो एक ऐसी सरकार पर जोर देता था जो सहमति से बनी हो। फ्रांसीसी क्रांति के बाद से उदारवाद निरंकुश शासक और पादरी वर्ग के विशेषाधिकारों की समाप्ति, संविधान तथा संसदीय प्रतिनिधि सरकार का पक्षधर था। Am I clear students? Okay, अब आगे चलते हैं। उदारवादी विचार जो थे उनके कानून के सामने समानता, मताधिकार सबको प्राप्त होना चाहिए। और यदि हम अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में देखें, आर्थिक क्षेत्र में देखें, तो वो चाहते थे कि बाजारों को मुक्ति हो, चीज़ों और पूंजी के आवागमन, पूंजी मतलब पैसा, चीज़ों और पूंजी के आवागमन पर राज्य द्वारा लगाए गए जितने भी नियंत्रण हैं उन सबको समाप्त कर दिया जाए। इसको समझने के लिए एक सिंपल सा एग्जाम्पल हम ले लेते हैं कि जो जर्मन भाषी इलाका था, नेपोलियन ने एक अनगणित जो छोटे-छोटे प्रदेश थे इनको मिलाकर thirty nine, sorry, thirty nine state का एक महासंघ बनाया था। थर्टी नाइन स्टेट्स को मिलाकर एक महासंघ बनाया था और इन सब की मुद्रा जो है वो अलग-अलग थी। मुद्रा भी अलग, प्लस इनके जो माप तोल की प्रणाली थी वो भी अलग, सबकी अलग-अलग। तो अठारह सौ तैंतीस में हुआ यूँ कि हैमबर्ग से एक न्यूरेमबर्ग जा रहा था एक माल बेचने वाला व्यापारी, जिसको हैमबर्ग से न्यूरेमबर्ग जाते हुए ग्यारह सीमा शुल्क नाकों से गुजरना पड़ता था और हर बार उसको पाँच प्रतिशत सीमा शुल्क देना पड़ता था। शुल्क उसमें ऐसा नहीं था कि आपको पैसों में ही देना पड़ता हो था, जैसे जिस जितने वजन का या जितने आकार का आप सामान लेकर जा रहे हो उसके अकॉर्डिंग ही आपको टैक्स देना पड़ता था। अब कपड़े मापने का जो एक पैमाना था उसको कहते हैं एले। ये वन मार्क्स के क्वेश्चन में बहुत बार पूछा जाता है, आप इसको नोट डाउन कर लें। एले जो था उसकी लंबाई और उसके जो मापने तोलने का तरीका था वो हर राज्य में अलग-अलग था। इससे होता क्या था कि लोगों का बहुत ज़्यादा समय ख़राब हो जाता था उस कैलकुलेशन में। तो इसलिए उसने कहा नेपोलियन ने कि इन सबको हटा देना चाहिए, ये सब नहीं होना चाहिए और इस सब, इन सब की जगह पर हमें एक ही मापतोल की प्रणाली अपनानी चाहिए। अब ये जो उदारवाद लागू करना था, इसमें दो प्रमुख समस्याएँ थी। सबसे पहले मताधिकार लोगों के पास नहीं था, केवल वही व्यक्ति जो 21 साल के हैं वोट दे सकते थे। दूसरा, एक राज्य से दूसरे राज्य में जो भी व्यापार प्रतिबंध थे वो भी सबसे बड़ी रुकावट थी उदारवाद की स्थापना में। ये एग्जाम्पल है जिसको मैंने अभी अभी आपको बताया। नए व्यापारी वर्ग जो है वो ऐसी परिस्थितियों को आर्थिक विनिमय और विकास में बाधक मानते थे। उनके अकॉर्डिंग जब तक ये सब ख़त्म नहीं हो जाएगा तब तक हम एक नया और उदारवाद को अच्छे तरीके से लागू नहीं कर सकते हैं। तो 1834 में एक नया व्यापारी वर्ग एक ऐसे एकीकृत आर्थिक क्षेत्र के निर्माण के पक्ष में थे जहाँ वस्तुओं, लोगों और पूंजी का आवागमन बिना किसी बाधा के हो जाए। इसके लिए प्रशा की पहल पर, प्रशा एक राज्य का नाम है, उसने एक शुल्क संघ जॉलवेराइन, ये बहुत बार पूछा जाता है स्टूडेंट्स, वंस अगेन, ये व्यापारियों का एक संघ था, एक शुल्क संघ था जिसे प्रशा की पहल पर 1834 में बनाया गया था और इसमें अधिकांश राज्य जो थे वो जर्मन थे। क्यों बनाया था, इसको करना क्या था? सबसे पहले इसको शुल्क अवरोधों, अवरोधों को समाप्त करना था। अवरोध होता है रुकावटें, ठीक है। मुद्राओं की संख्या जो 30 थी उसको कम करके केवल दो किया गया। रेलवे का जाल बिछाया गया और आर्थिक गतिशीलता ने राष्ट्रीय एकता, एकीकरण की गति को बढ़ा दिया। अब उसी समय पर नेपोलियन जो है वो रूढ़िवाद की भावना से प्रेरित था और रूढ़िवादी मानते थे कि राज्य और समाज की स्थापित जो पारंपरिक संस्थाएँ हैं जैसे राजतंत्र, चर्च, सामाजिक ऊंच नीच, संपत्ति और परिवार, इन सबको हमेशा ही बनाए रखा जाना चाहिए। लेकिन नेपोलियन, जैसा कि हमने पहले पढ़ा, आते ही उसने बहुत सारे परिवर्तन कर दिए। वो तो आधुनिकीकरण जैसी चीज़ें लेकर आया था और एक आधुनिक सेना, कुशल नौकरशाही, गतिशील अर्थव्यवस्था, ये सब वो लेकर आया था। तो जिससे ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया और ऑस्ट्रिया ये सब बहुत परेशान थे। तो इन सब चारों ने आपस में दोस्ती कर ली और अटैक कर दिया नेपोलियन पर। इन सभी यूरोपियन शक्तियों ने मिलकर अटैक किया नेपोलियन पर और नेपोलियन को हरा दिया।
अब चारों मिलकर एक व्यक्ति के से अटैक करेंगे तो ऑब्वियसली वो हार जाएगा। और ये एक इमेज थी जो उस समय पर बहुत ही फेमस हुई थी, जिसमें जो नेपोलियन है उसको एक डाकिया के रूप में दिखाया गया। और इन चारों यूरोपीय शक्तियों से हारने के बाद जब वो वापस जा रहा है तो ये जो स्टेट्स हैं, ये जो लेटर के ऊपर जो स्टेट्स लिखे हैं, ये उन भूखंडों के नाम हैं, उन ज़मीन के टुकड़ों के नाम हैं जो इससे इन यूरोपीय शक्तियों ने छीन लिए थे। अब इससे आगे क्या होता है वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। Thank you very much.